जै स्री कृष्ण नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अमारी चैनल भक्ती ग्यान में दोस्तों आज मैं आपको गरुर प्राण के बारे में अध्या की कता सुना रहा हूँ एका दसा कृत्य निरुपन मृत सैयादान गौदान घटदान अश्टमहदान वरसोत सगर मद्यम सोशणी उत्तम सोशणी एवं नारैन वली गरुड जी ने कहा ही सुरिश्वर बारे में दिन के कृत्य वेदान को भी बताईए और ही जगदिश्वर वरसोत सर्ग की विदी भ बताईए श्री भगवान ने कहा ग्यारे में दिन प्राते काल ही जला से पर जाकर प्रयत्न पूर्वक सभी और दहिक क्रिया करने चाहिए वेद और सात्रों का अब्यास करने वाले ब्रामनों को निमंत्रन करें और हाथ जोड़कर नमस्कार करके उनसे प्रेत की मुक्ति के करें आचरवी इश्नान संध्या आदी करके पवित्र हो जाए और ग्यारे में दिन के लिए उजेत करत्यों का विदिवत विधान आरम करें दरस दीन तक मिन्तक की नाम घोत्र का वच्चारन मंत्रों चारन के बिना करना चाहिए ग्यारम दिन प्रेट का पिंडदान समेंत्रक मंत्रों सहित करना चाहिए है गरं स्वण से विश्णु की, रजट से ब्रह्मा की, तामर से रुद्र की ओर लोग से यंग की पृतिमां बनवानी चाहिए पश्यम भाग में गंगा जल से पर पूर्ण विष्णु कलश इस्तापित करके उसके उपार पीत वस्त्र से वेश्टित विष्णु की प्रत्मा इस्तापित करें पूर्दिसा में दूद और जलसे भरा ब्रह्म कलस इस्तापित करके उस पर स्वीत वस्त्र से वेश्टित ब्रह्मा की स्तापना करें उत्तर दिसा में मदु और ग्रत से परपून रुद्र कुम की स्थापन करके रक्त वस्तर वेशिट करके उस पर यं की प्रितमा इस्तापित करें उनके मद्द में एक मंडल वनाकर उस पर पुत्र कुस से निर्मित कुस मैं प्रेत की पृत्मा इस्ताफित करें और दक्षनमा विमुक हो एवं अब सब ये होकर तरपन करें विश्नु ब्रह्मा सिव और धरमराज यम का बेद मंत्रों से तरपन करें तब होम करने के अनंतर स्राद और दस घट आदी का दान करें तदंतर पित्रों को तारने के लिए गोदान करें गोदान के समय है मादव ये गोव मेरे द्वारा आपकी प्रिसंता के लिए दी जा रही है इस गौदान से आप प्रिसन होई ऐसा कहें। तब पुत्र सय्या के उपर प्रित की स्वान मैं प्रितमा कांचन प्रुष को इस्तापित करें और उसकी पूजा करके यताविदी मिर्त सय्या का दान करें। बाद प्रितक्षन और प्रिणाम करके विसरजन करना चाहिए। इस प्रिकार सय्यादान नवक आदी स्राद और व्रसोत सर्ग का विदार करने से प्रेत परमगती को प्राप्त होता है। ग्यार में दिन विदी पूर्वक हीन अंगाबले रोगी अत्यंत छोटे वचडे को छोड़कर सभी सुव लक्षनों से योक्त व्रस का विदी पूर्वक और सर्ग करना चाहिए। ब्रामण के उद्देश से लाल आख वाले पिंगल वर्ण वाले लाल सिंग लाल गला और लाल खुर वाले सपेद पेट तथा काली पेट वाले ब्रसव का उसरजन करना चाहिए। चत्री के लिए चिकना और रक्तवर्ण वाला वैस के लिए पीतवर्ण वाला और सुद्र के लिए कृष्ण वर्ण का ब्रसव ब्रसोत सर्ग के लिए प्रसष्ट माना जाता है जिस ब्रिसव का सरवांग पिंगल वर्ण का हो तता पुँच और पेर सपित हो वैं पिंगल वर्ण का ब्रिसव पित्रों की पिरसंता बढ़ाने वाला होता है ऐसा कहा गया है जिस ब्रिसव के पैर मुख और पूँच स्वेत हो तता सेस सरीर लाल लाख के समान वड का हो वै नील व्रस कहा जाता है जो ब्रिसव रक्त वड का हो उसका तता जिसका मुख और पूँच पांडुर वड का हो तता खुर और सिंग पिंगल वड का हो उसे रक् जिस साण के समझत अंग एक रंग के हो तता पूँचवा खोर पिंगल वन का हो उसे नील पिंग कहा गया है वह पूरवजों का उद्दार करने वाला होता है जो कभूतर के समान रंग वाला हो जिसके लिलाट पर तिलक सी आकरती हो और सरवांग सुंदर हो वह बब्रो नील व वर्ण का हो और दोनों नेत्र रक्त वर्ण के हो उसे महा नील व्रसव कहते ही इस प्रकार नील व्रसव पांच प्रकार के होते ही व्रसव का संसकार करके उसे अवश्य मुक्त कर देना चाहिए घर में नहीं रखना चाहिए इसी विशह में लोक में एक प्रानी गाथा प्र कन्यां कोई बेवा करे दो GU करता है। और गयाह में स्राध करता हैं वही पुत्र हैं। बिष्टा की समान है। जिसके इन पुरवज्श रौरव आधी स्रान के से एक इस की इस फीड़ी के पुरश के सिगे व्रसोत सर्ग करने वाला पुत्र उनको तार दिता है स्वर्ग में गए हुए पितर भी इस पिरकार व्रतो सर्ग की कामना करते हैं हमारे वंस में कोई पुत्र होगा जो व्रतो सर्ग करेगा उसके द्वारा किये गए, व्रसोत सर्ग से हम सब परमगति को प्रातोँगे, हम लोगों को सबी यग्यों में स्रेश व्रस यग्य मुक्ष देने वाला हैं, इसलिए प्त्रों की मुक्ति के लिए यथोपत, विदान से सबी प्रेत्न पूर्वक व्रस यग्यां, अथार्थ व बच्ड़ा और बच्ड़ी को ले जाकर उन्हें कंकन वांदे और बैवाहिक विदान की विदी की अनुसार इर्सम में उन्हें बांदे फिर बच्ड़ा और बच्ड़ी को रुद्र कुम्म के जल से इस्टान कराई गंद और माले से सम्यक पूजा करके उनकी प्रदक्षना कर पूर्वकाल में ब्रह्मा के द्वारा निर्मित तुम ब्रस रूपी धर्म हूँ, तुमारे उत्सर्ग करने से तुम भवावार्ण से पार लगाओं, इस मंत्र से नमस्कार करके बचला और बचली को छोड़ दे, भगवान विश्णु ने कहा इस प्रिकार जो व्रसोत सर्ग करता है, मैं सदा उसे भर प्रदान करता हूँ, और प्रेत को मुक्ष प्रदान करता हूँ, अते व्रसोत सर्ग कर्म अवश्य करना चाहिए, अपनी जीविता वस्ता में भी व्रसोत सर्ग करने पर वही फल प्राप्त होता है, कोत्र हीन मनुशतो स्वयम अपने उद्देश से व्रसोत सर्ग करके सुख पूर्वव परम गती को प्राथ करता है। चित होकर विदी जानने वाले सुख लक्षनों से युक्त ब्रामन को बलाकर जब होम तथा दान से अपनी देह को पवित्र करके पूर्ववक्त रिती से सभी होम आदिक कृत्यों का संपादन करना चाहिए। अगने होत्र आदि यग्यों से और विवेत्दानों से भी वह गती नहीं होती जो ब्रतो सर्ग से प्राथ होती है। वाल्य वस्ता कौमार पाण योवन और व्रद्दा वस्ता में किया गया जो पाप है वह सब व्रतो सर्ग से नश्ट हो जाता है। इसमें कोई संचन नहीं है। मित्र दोही, कृतागन, सुरापान करने बाला, गुरु पतनी गामी, ब्रह्म हत्यारा और स्रण के चोरी करने बाला भी व्रतो सर्ग से पाप मुक्त हो जाता है। ये लोग महापापी कहे गए हैं, इसलिए है ताक्ष्यां सभी प्रयत्न करके व्रतो सर्ग करना चाहिए। तीनों लोग में व्रतो सर्ग के समान कोई पुन्यकार नहीं है। पति और पुत्र वाली इस्तरी यदि उन दोनों के सामने मर जाएं, तो उसके उद्धिस से व्रतो सर्ग नहीं करना चाहिए। अब तो दूर देने वाली गाय का दान करना चाहिए। ये गरुण जो व्यक्ति व्रतो सर्ग करने वाली व्रतो को कंदे अत्वा पीट पर भार ढोने के काम में प्रियोग करता है। इस प्रकार व्रतो सर्ग करके सपिंडी करन के पूर्व शोशन स्रादों को करना चाहिए। वैं में तुम से कहता हूँ, मिरत इस्तान में, द्वार पर, अर्द मार्ग में, चिता में, सब के हाथ में और अस्ती संचय में, इस प्रकार छे पिंड प्रदान करके दस दिन तक दस गात्र के दस पिंडों को देना चाहिए। यह प्रतम मलिन सोशनी स्राद कहा जाता है और दूसरा मद्यम किया जाने वाला मद्यम सोशनी कहा जाता है। उसके विशाय में तुमसे कहता हूँ, मद्यम सोशनी में मलिन सोशनी की भाती ही सोले पिंड होते ही। और ग्यारमा पिंड तत्व पुरुस के उद्देश से देना चाहिए। तत्व वेद लोग इसे मद्यम सोशनी कहते ही। ततंतर प्रती मास के वारे, पाक्षक, त्रपाक्षक, उनसान मासिक और उनावदिक इन स्रादों को उत्तम सोशनी कहा जाता है। इसके विसे में मैंने तुम्हें बताया, ये ताक्ष, इनको ग्यारे में दिन चरू बना कर करना चाहिए। ये 48 स्राद प्रतत्व को नश्ट करने वाले हैं। द्वारा दी गई कोई बस्तु प्राप्त नहीं करता। इसलिए पुत्र को विदान पूर्वक सोशनी त्रई का अनुष्टान करना चाहिए। पत्नी यदि अपने पती के उद्देश से इन स्रादों को करती हैं। तो उसे अनंत स्रे की प्राप्त होती है। जो इस्त्री अपने मिर्त पती की और दहिक क्रिया, शाह, स्राद, वार्षिक स्राद, पाक्षिक स्राद, महाले स्राद करती हैं। वह मेरे द्वारा सती कहीं गई हैं। जो इस्त्री पती के उपकरार्थ पूरवक्त स्रादों का नुष्टान करने के लिए जीवन धारन करती हैं। और मरे हुए अपने पती की स्राद आधी रुप से सेवा करती हैं। वह पती विरता हैं और उसका जीवन सफल हैं। यदि कोई प्रमाद से आध से जलकर अतवा जल में डूप कर मरता हैं। उसके सभी संस्कार यताविदी करने चाहिएं। यदि प्रमाद से स्वेच्छा से आतवां सर्व के द्वारा मृत्ति हो जाएं। तो दोनों पक्षों की पंचमीत थी को नाग की पूजा करनी चाहिएं। प्रत्वी पर पीठे से फन की आकरती वाले नाग की रशना करके स्वेच्छ पुस्व तथा स्वेच्छ चंदन से उसकी पूजा करनी चाहिएं। दूप और दीप देना चाहिए तथा टंडुल और तिल चड़ाना चाहिएं। कच्च आठे का नेवेद और दूद अर्पित करना चाहिएं। सक्ति के अनुसार स्वान का नाग और गो ब्रामन को दान करना चाहिए। तदंतर हाथ जोड़ करके नागराज प्रसंद हो इस प्रकार कहना चाहिए। उन्हें उन जीवों के उग्देश से नारायन वली की क्रिया करनी चाहिए। ऐसा करने से मृतक व्यक्ति सभी पातकों से मुक्त हो स्वर्ग को प्राफ होते हैं। इस प्रकार संपूर्ण क्रिया करके एक वर्ष तक अन और जल के सहित घटका दान करना चाहिए। इस प्रकार ग्यारे में दिन स्राद करके सपेंडी करन करना चाहिए। इस प्रकार गरवर्ण प्राण के अनंतरगत सारोत द्वार में एका दसाहा विदी निरुपन नामक बारमा अध्याप पुरा हुआ। बुल गरवर्ण प्रान की जैं। बुल विष्ण भगवान की जैं।